यूट्यूब पर क्वालिटी कंटेंट की कमी नहीं है, बस उन्हें परखने में समय लगता है। ऐसे में हायर मैथमेटिक्स पर वीडियो ढूंढना और भी मुश्किल। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियोस लाता रहूँ। Now let's begin.
Hello friends, welcome back to the another video of this playlist. Make sure that you have watched our previous video. Previous video में हमने देखा था कि every norm linear space is a metric space and continuous. आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि बनाच स्पेस क्या होता है और उसके करस्पॉन्डिंग में कुछ एग्जाम्पल देखेंगे। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ।
सो, सबसे पहले देखते हैं कि बनाच स्पेस का डेफिनेशन क्या होता है। A norm linear space ordered pair n comma norm is said to be Banach space if ordered pair n comma norm is a complete metric space. ठीक है, तो सबसे पहले बनाच स्पेस हम कौन से सेट को बोलेंगे? सबसे पहली बात, हम कभी भी Normed Linear Space को ही बनाच स्पेस बोल सकते हैं। बट कब बोलेंगे? जब वो Normed Linear Space जो भी हमारे पास है वो क्या होना चाहिए? कंप्लीट metric space होना चाहिए। अगर हमारे पास गिवन Normed Linear Space अगर कंप्लीट metric space होता है तो हम उसको बोल सकते हैं, तो उस Normed Linear Space को हम बोल सकते हैं कि वो होगा बनाच स्पेस। ठीक है, और Normed Linear Space क्या होता है इस पर मैंने वीडियो बना रखा है। तो अभी हम देखते हैं कि कंप्लीट metric space क्या होता है। कंप्लीट metric space बेसिकली वो होता है ऐसा metric space, आपको पता है Normed Linear Space सबसे पहली बात वो एक metric space है। इसका मैंने वीडियो बना रखा है, आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं। तो हमें क्या देखा था कि Normed Linear Space एक metric space होता है। कब मैं metric space को बोलूंगा कि वो कंप्लीट metric space है? कब बोलूंगा? जब उस metric space में जितने भी cauchy sequence है वो सब क्या होने चाहिए? कॉन्वर्जेंट होने चाहिए, तो ही उस metric space को मैं बोल सकता हूँ कंप्लीट metric space. यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास एक Normed Linear Space है जिसको एन वेक्टर स्पेस और उसके ऊपर एक डिफाइन किया गया नॉर्म है जो कि इन तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करता है, इसीलिए इन एन वेक्टर स्पेस को हम कह रहे हैं Normed Linear Space. ये जब Normed Linear Space, ये कब बोलूँगा कि बनाच स्पेस है? जब ये कंप्लीट metric space होगा। तो हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था कि ये जो Normed Linear Space है ये एक metric space होता है। जितने भी Normed Linear Space है वो एक metric space होता है, इस पर मैंने प्रूफ दे दिया है। तो हमें पता है जितने भी every Normed Linear Space is metric space. तो मैं कब बोलूँगा कि वो Normed Linear Space complete metric space है? जब उसके अंदर जितने भी cauchy sequence होंगे वो सारे के सारे क्या होने चाहिए? कॉन्वर्जेंट होने चाहिए। अगर सारे cauchy sequence कॉन्वर्जेंट है उस सीक्वेंस में, उस वेक्टर स्पेस में, उस एन में, उस metric space एन में, तो हम बोल सकते हैं our Normed Linear Space is Banach space. ठीक है, आई होप गाइस आपको डेफिनेशन समझ में आया होगा। तो इस पर हम दो एग्जांपल्स देखेंगे और सेम एग्जांपल्स मैंने पहले भी करा रखा है कि कौन-कौन से एग्जांपल्स है।
तो Banach space के कुछ एग्जांपल्स देखने वाले हैं यहाँ पे। तो इससे पहले जो एग्जांपल लिया है मैंने, ये एग्जांपल सेम हमने देखा था Normed Linear Space में, तो वही एग्जांपल्स यहाँ पे वर्क करने वाले हैं। तो आपके पास n is equals to R N है और आपको पता है आर एन हमेशा क्या रहता है, वेक्टर स्पेस रहता है, चाहे आपका आर टू हो, आर थ्री हो या फिर इन जनरल आर एन हो, वो सब वेक्टर स्पेस होते हैं over a field F. But हम इस चैप्टर में मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो भी फील्ड हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं वो या तो हमारा set of all real numbers होगा या फिर कॉम्प्लेक्स नंबर होने वाला है। तो ठीक है, तो आप जानते हो कि ये जो आर एन है ये एक वेक्टर स्पेस है और इसके ऊपर नॉर्म कैसे डिफाइन किया गया है, from R N to N, और वो डिफाइन किया गया है नॉर्म ऑफ एक्स, मतलब इसका जो डोमेन है वो है एक्स, बट एक्स आपको पता है कैसा रहेगा, वो दिखेगा हमें इस पैटर्न में, क्योंकि आर एन में सारे एलिमेंट्स इस पैटर्न के दिखते हैं। तो norm of x is equals to square root of x one square plus x two square plus dot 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 x n square. और आपको पता है जितने भी नॉर्म वेक्टर लीनियर स्पेस है, जितने भी Normed Linear Space है वो सब क्या रहते हैं, metric space होते हैं, हमने देखा है। और ये जो है ये भी एक Normed Linear Space है। क्यों है Normed Linear Space? क्योंकि हमने इसका वीडियो देख रखा है, आप चाहे तो उस डिस्क्रिप्शन में जाइए और लिंक देख लीजिए, वहाँ पे मैंने बताया कि आर एन एक Normed Linear Space है क्योंकि ये चारों कंडीशन सेटिस्फाई करता है, तीनों कंडीशन। तो यहाँ पे हमें पता है कि जितने भी Normed Linear Space होते हैं वो metric space होते हैं। और ये एग्जाम्पल बनेगा Banach space इसका। यहाँ पे हम फिलहाल दिखाने नहीं वाले हैं कि इसके अंदर जितने भी cauchy sequence है वो सब के सब कॉन्वर्जेंट है, तो यहाँ पे हम वो नहीं दिखाएंगे, सिंपल हम एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं। तो पहला एग्जाम्पल हो गया ये। तो बढ़ते हैं दूसरे एग्जाम्पल की तरफ। तो दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। सेम एग्जाम्पल मैंने वहाँ पे भी लिया था जहाँ पे Normed Linear Space का हमने एग्जाम्पल दिया था, वहाँ पे भी सेम एग्जाम्पल था। तो हमने क्या लिया है, एन एक लिया है set, it is a set, और फिर हम बोल सकते हैं it is a collection of bounded sequence. जितने भी बाउंडेड सीक्वेंस है वो सब के सब हमने सेट में कलेक्ट किए, सबको कलेक्ट करके एक नया सेट बनाया जिसके नाम है एन। उस सेट के अंदर सारे के सारे बाउंडेड सीक्वेंस है। मान लो एक सीक्वेंस एक्स एन से डिनोट किया, किसी ने एक्स, अ, एक्स, वाई से डिनोट किया, बहुत सारे तरीके हैं डिनोट करने के। तो ये सब एक तरफ से एन क्या कंटेंट कर रहा है, एक बाउंडेड सीक्वेंस कलेक्ट कर रहा है, कंटेन कर रहा है, ठीक है। और वो जितने भी एलिमेंट्स है उस सीक्वेंस के वो हमारे फील्ड में से लिए गए हैं, मतलब वो या तो रियल नंबर होगा या तो कॉम्प्लेक्स नंबर होगा। और हमें पता है इस टाइप का अगर कलेक्शन हम लेते हैं वो सारे कंडीशन सेटिस्फाई करता है वेक्टर स्पेस की, इसीलिए हम बोल सकते हैं our selection of this N is a vector space over a field R और सी, ठीक है। अब मुझे इसको बताना है कि ये Normed Linear Space है या नहीं है। तो Normed Linear Space है या नहीं, उसके लिए मुझे नॉर्म डिफाइन किया, जो कि हमने क्या किया, आप कोई भी एलिमेंट ले लो इस एन में से। अब एन है, एन के अंदर हर एलिमेंट कैसा दिखेगा, एक बाउंडेड सीक्वेंस दिखेगा। तो एक सीक्वेंस हमने ले लिया है और उस सीक्वेंस के अंदर जब आप सीक्वेंस देखोगे, सपोज आपने सीक्वेंस देखा, उस सीक्वेंस के अंदर के जो एलिमेंट्स है वो क्या क्या दिखेंगे, X one, X two, dot dot dot, X N and so on. उस हर एक सीक्वेंस के जो भी एलिमेंट्स होगा उसका मॉड लेना है और उन सब का मॉड लेने के बाद सुप्रीमम निकालना है। तो ये हमने नॉर्म डिफाइन किया और हमने ये भी देखा था कि ये जो नॉर्म है, ये जो हमने नॉर्म डिफाइन किया है, ये जो वेक्टर स्पेस एन है ये Normed Linear Space है और सारे Normed Linear Space क्या होते हैं, metric space होते हैं। और हमें पता है ये जो metric space हमने जो बनाया है इसके अंदर जितने भी cauchy sequence है जितने भी cauchy sequence है वो सब के सब क्या है, कॉन्वर्जेंट है। इसीलिए हम बोल सकते हैं our selection of this N is an example of Banach space. ये एक Banach space का एग्जाम्पल बनने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने दो एग्जाम्पल्स देखे Banach spaces के। I hope guys आपको ये दोनों एग्जाम्पल समझ में आए होंगे। अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आया है तो लाइक डिसलाइक जरूर कीजिएगा ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सबसे ज़रूरी बात, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, love you, take care, bye bye.